दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ हाल ही में रिलीज हुई कमाल की हॉरर कॉमेडी से भरी Munjya मूवी को, जिसकी कहानी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है और आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। और सबसे बड़ी बात, आप लोग इस मूवी को लास्ट तक देखना, क्योंकि आप लोगों को लास्ट में एक पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाएगा जो कि काफ़ी मज़ेदार है और कहीं ना कहीं इस मूवी को स्त्री यूनिवर्स से कनेक्ट किया जाएगा। वेल, शुरू करते हैं मूवी की कहानी को, जिसे डायरेक्ट किया है आदित्य ने। आईएमडीबी रेटिंग है 8.5 आउट ऑफ 10। तो शुरू करते हैं बिना देरी किए मूवी की कहानी को। मूवी की शुरुआत होती है सन उन्नीस सौ बावन महाराष्ट्र के कोंकण के गांव से। हम यहाँ देखते हैं कि वहाँ पर एक छोटा सा बच्चा होता है जिसका नाम गोटिया होता है और उसकी उम्र 10 साल होती है। और गोटिया इस गांव में अपनी माँ और अपनी छोटी बहन के साथ रहता था और गोटिया की बहन उससे एक दो साल छोटी होती है। यहीं पर गोटिया जिस घर में रहता था उसके बगल वाले घर में कुछ और लोग रहते थे और यहीं पर एक लड़की रहती थी जिसका नाम था मुन्नी। और गोटिया मुन्नी से प्यार करता था, लेकिन फर्क ये था कि जहाँ गोटिया की उम्र दस साल थी वहीं पर मुन्नी उससे सात साल बड़ी थी और इसलिए मुन्नी की उम्र उन्नीस साल थी। लेकिन गोटिया तब भी मुन्नी से प्यार करता था और वो ये चाहता था कि उसकी शादी मुन्नी से हो जाए, लेकिन मुन्नी के घर वाले उसकी शादी फिक्स कर देते हैं। लेकिन जिससे मुन्नी की शादी फिक्स होती है वो जिस दिन मुन्नी से शादी करने आता है उसी दिन गोटिया उस दूल्हे के खाने में चूहे मारने वाला जहर डाल देता है। हालांकि उस खाने से दूल्हा बच तो जाता है, लेकिन इस बारे में बाकी सबको मालूम चल जाता है। और जैसे गोटिया की माँ इस बात को जानती थी वैसे ही वो गोटिया को पकड़ के अपने घर ले जाती है और गोटिया को मारने के लिए एक बड़ा सा चाबुक निकालती है और उस चाबुक से गोटिया को बहुत मारती है। और यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि वैसे तो गोटिया किसी से नहीं डरता था, लेकिन उसे अपनी माँ के चाबुक से बहुत डर लगता था। हालांकि उस दिन मुन्नी की शादी हो जाती है और वहीं पर जो गोटिया की माँ होती है वो उसी दिन गोटिया का मुंडन भी करवा देती है। लेकिन वैसे तो मुन्नी की शादी हो जाती है, वो अपने दूल्हे के साथ चली जाती है। लेकिन हम ये देखते हैं कि गोटिया अभी मुन्नी को याद करता है और वो अभी भी ये सोचता है कि वो किसी तरह से मुन्नी से शादी कर लेगा। अब इसके लिए गोटिया ये फैसला करता है कि वो मुन्नी को हासिल करने के लिए काला जादू करेगा और काला जादू करके वो मुन्नी पर वशीकरण करेगा, जिसके बाद मुन्नी उसके पास आ जाएगी और फिर वो और मुन्नी दोनों शादी कर लेंगे। और वैसे भी यहाँ तक गोटिया के बारे में जानने के बाद ही आप सब ये समझ ही गए होंगे कि गोटिया कोई आम बच्चा नहीं था, बल्कि वो बेसिकली एक साइको बच्चा था जिसके मन में मुन्नी को पाने का भूत सवार था। अब इधर गोटिया जैसे काला जादू करने का फैसला करता है वैसे ही वो अपनी छोटी बहन को अपने साथ ले जाता है और गाँव के पास के एक जंगल में चला जाता है। हमें यह मालूम चलता है कि गाँव के पास जो ये जंगल है, इस जंगल का नाम चिंटू केवाड़ी है और क्योंकि ये गांव से दूर है इसलिए आमतौर पर यहाँ जल्दी कोई नहीं आता। गोटिया यहाँ पर अपनी छोटी बहन को रात के समय पर लाता है और यहाँ पर आकर एक बड़े से बरगद के पेड़ के नीचे बैठ जाता है और वहाँ बैठकर काला जादू करने लगता है। और फिर इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि गोटिया अपनी छोटी बहन पर हमला कर देता है और एक चाकू से उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन गोटिया की छोटी बहन उसे रोकती है और उसे पूछती है कि आखिर वो ऐसा क्यों कर रहा है और वो अपनी छोटी बहन को क्यों मारना चाहता है, जिस पर गोटिया उसे बताता है कि उसे अपने काला जादू के अंदर एक लड़की की बलि देनी पड़ेगी और इसलिए यहाँ पर वो उसे मारकर उसकी बलि देगा। और फिर गोटिया के हिसाब से जैसा उसका काला जादू पूरा होगा वैसे ही मुन्नी उसके पास आकर उसे शादी कर लेगी। लेकिन यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जब गोटिया अपनी छोटी बहन पर हमला करके उसे मारने की कोशिश करता है, तभी उसकी छोटी बहन अपना बचाव करती है और वो गोटिया को धक्का मारती है, जिसके बाद जैसे ही गोटिया को धक्का लगता है, वैसे ही उसका सर सीधा बरगद के पेड़ पर टकरा जाता है और सर टकराने की वजह से गोटिया का सर फट जाता है और उसके सर से बहुत सारा खून निकलने लगता है और देखते ही देखते कुछ ही पलों के अंदर गोटिया की मौत भी हो जाती है। लेकिन ये सब देखकर गोटिया की छो छोटी बहन होती है, वो जल्दी से भागकर गाँव जाती है और अपनी माँ के साथ साथ सारे गाँव वालों को वहाँ पर लेकर आती है। वहाँ पर आने के बाद ही सारे लोग गोटिया की हालत देखते हैं, लेकिन तभी गाँव के जो मुख्य पंडित होते हैं, वो कहते हैं कि ये बहुत बड़ा अनर्थ हो गया, क्योंकि असल में गोटिया एक ब्राह्मण परिवार का लड़का है और अभी कुछ दिन पहले ही उसका मुंडन हुआ है। लेकिन गोटिया का मुंडन हुए दस दिन भी पूरे नहीं हुए थे और यहाँ पर गोटिया की अकाल मृत्यु हो गई है और इसलिए गाँव के सारे मुख्य पंडित बताते हैं कि अब गोटिया बनने के बाद ब्राह्मण राक्षस बनने वाला है और हो सकता है कि ब्राह्मण राक्षस बनने के बाद वो गाँव वालों का बुरा करे और इसलिए उन सबको गोटिया को यहीं पर रोकना होगा। इसके लिए गाँव वाले गोटिया को उसी पेड़ के नीचे दफना देते हैं, जिस बरगद के पेड़ के नीचे गोटिया की मौत हुई थी। और फिर उसे दफनाने के बाद ही वो जो सारे मुख्य पंडित होते हैं, वो मंत्रों का इस्तेमाल करके उस पूरे पेड़ को बाँध देते हैं, ताकि गोटिया उस पेड़ से कहीं भी दूर ना जा सके और उसकी आत्मा जो कि ब्राह्मण राक्षस बन चुकी है, वो हमेशा के लिए वहाँ पर कैद होकर रह जाए। हालाँकि यहीं पर हम ये भी जान पाते हैं कि गोटिया जिस हालत में मरा है, उस हालत में मरने वाले को Munjya कहते हैं, जिसका मतलब अब गोटिया Munjya बन चुका है। अब इसके बाद ही कई साल बीत जाते हैं और बहुत सालों के बाद हम सीधा पुणे शहर को देखते हैं, जो पुणे शहर भी महाराष्ट्र के अंदर ही आता है। लेकिन ये कोंकण और उसके गाँव से काफ़ी दूर है। यहाँ पुणे के अंदर हम मूवी के मेन कैरेक्टर को देखते हैं, जिसका नाम है बिट्टू। और बिट्टू इस पुणे शहर के अंदर अपनी मदर और ग्रैंड मदर के साथ रहता है, यानी कि माँ और दादी के साथ। इसके साथ ही हमें यह भी जानते हैं कि बिट्टू के फादर की कई साल पहले ही मौत हो चुकी है और उसकी जो माँ है वो एक ब्यूटी पार्लर चलाती है और उससे वो लोग काफ़ी अच्छा पैसा कमाते हैं और अपनी फैमिली के अंदर बिट्टू, उसकी माँ और उसकी दादी तीनों काफ़ी खुश हैं। साथ ही साथ हम ये भी जानते हैं कि बिट्टू भी अपनी माँ की उनकी काम में हेल्प करता है और बिट्टू को भी लड़कियों के बाल काटना और उनका मेकअप करना काफ़ी अच्छे से आता है। यहीं पर हम देखते हैं कि बिट्टू की एक दोस्त होती है जो कि उसके बगल वाले घर में रहती है और बिट्टू की इस वाली दोस्त का नाम होता है वेला और ये बेला जो कि एक लड़की होती है, वो बिट्टू की बचपन की दोस्त होती है और ये दोनों बचपन से एक साथ खेलकूद करते हुए बड़े हुए हैं। यहाँ पर बेला बिट्टू से मिलने आती है और वह बिट्टू और उसे अपने बॉयफ्रेंड को भी मिलवाती है और हम ये देखते हैं कि बेला के बॉयफ्रेंड का नाम कुबा होता है और वो एक अंग्रेज़ होता है। लेकिन बिट्टू को बेला के बॉयफ्रेंड से मिलकर खुशी नहीं होती क्योंकि असलियत में बिट्टू मन ही मन बेला से प्यार करता है, लेकिन उसने कभी भी बेला से ये बात बोली नहीं है। हालाँकि यहीं पर हम ये देखते हैं कि बिट्टू को उसके मन में अचानक से वही पेड़ दिखाई देता है जिस बरगद के पेड़ के नीचे Munjya को कैद करके रखा गया था। साथ ही साथ यहाँ पर बिट्टू ये भी देखता है कि इस बरगद के पेड़ के ऊपर एक राक्षस जैसा बच्चा है जो कि उसे अपने पास बुला रहा है। और यहाँ बिट्टू ये भी सोचता है कि उसे एक ख्याल बचपन में आया करते थे और वो हमेशा अपने मन में इसी पेड़ को देखता था। लेकिन यहाँ बिट्टू इन सारी बातों को इग्नोर करता है और वो अपने घर से बाहर निकलकर अपने दोस्त से मिलने जाता है। हम यह देखते हैं कि बिट्टू का एक बेस्ट फ्रेंड होता है जो कि एक सरदार होता है और उसका नाम स्पीलबर्ग होता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि बिट्टू अपनी लाइफ में काफी खुश होता है, लेकिन फिर एक दिन अचानक से बिट्टू को उसके चाचा की बेटी का फोन आता है, यानी कि उसकी कजन सिस्टर का, जिसका नाम होता है रेकू। फोन पर रेकू बिट्टू से कहती है कि उसके घर वालों ने उसकी शादी फिक्स कर दी है और इसलिए अब कुछ ही दिनों के अंदर उसकी सगाई होने वाली है, इसलिए वो चाहती है कि बिट्टू अपनी फैमिली के साथ उसकी सगाई में आए। वो बताती है कि उसने बिट्टू की माँ और दादी को दोनों को इन्विटेशन दे दिया है और इसलिए अब वो बिट्टू को भी पर्सनल बोल रही है, इसलिए वो ये चाहती है कि उसकी सगाई में सब लोग आए। और फिर इसलिए उसके बाद ही हम ये देखते हैं कि बिट्टू और उसकी माँ और दादी तीनों ये फैसला करते हैं कि वो तीनों रेकू की सगाई में जाएंगे। हालांकि यहाँ पर हम ये नोटिस करते हैं कि बिट्टू की माँ इस बात को सुनकर काफी ज्यादा नाराज होती है और वो बिट्टू की दादी से कहती है कि वो बिट्टू को लेकर रेकू की सगाई में नहीं जाना चाहती, क्योंकि वो जब भी बिट्टू को लेकर गाँव जाती है तब हमेशा ही बिट्टू की तबीयत खराब हो जाती है। लेकिन इसके बावजूद भी हम ये देखते हैं कि वो तीनों गाँव जाने का प्लान करते हैं और वो तीनों गाँव जाने के लिए निकल जाते हैं। आगे हमें मालूम चलता है कि रेकू और उसके पेरेंट्स यानी कि बिट्टू के चाचा की फैमिली कौन कान के उसी गांव में रहते हैं जिस गांव में मंजुआ रहता था। और अब क्योंकि बिट्टू Munjya के गांव से जुड़ा हुआ था और उसे हमेशा ही Munjya के ख्याल भी आते थे, इसलिए यहाँ पर ये सब देख के हमें ये तो क्लियर हो जाता है कि हो ना हो बिट्टू का Munjya से कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है। हालांकि इन सब के बाद ही बिट्टू और उसकी फैमिली सीधा गांव पहुंचते हैं और कौन कान के गांव में आकर वो लोग सीधा अपने चाचा के घर जाते हैं। बिट्टू जब चाचा के घर पहुंचता है तब वहाँ उसके चाचा की फैमिली उन सबको देखकर काफी खुश होती है। लेकिन हम यहाँ पर ये भी नोटिस करते हैं कि, कि बिट्टू का जो चाचा है वो बिट्टू को और उसकी माँ को दोनों को ही नापसंद करता है, और वो इसलिए क्योंकि बिट्टू के चाचा का ऐसा मानना है कि उसके बड़े भाई की मौत बिट्टू और उसकी माँ की वजह से हुई है। और इसलिए हम ये देखते हैं कि यहाँ पर घर के अंदर बिट्टू के चाचा बिट्टू की मॉम को थोड़ा बुरा भला कहते हैं, जिस वजह से उन दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती है। लेकिन इसी लड़ाई की वजह से बिट्टू के चाचा को और ज्यादा गुस्सा आता है और वो गुस्से में आकर बिट्टू के पिता की मौत के बारे में बताने लगता है। और यहाँ पर हम ये भी जानते हैं कि बिट्टू को अब तक ये पता नहीं होता कि उसके पिता की मौत कैसे हुई थी, क्योंकि उसकी माँ और उसकी दादी ने इस बारे में उसे कभी नहीं बताया था। लेकिन यहाँ पर बिट्टू का चाचा गुस्से में आकर बिट्टू को यह सब कुछ बता देता है और वो बिट्टू से कहता है कि यहाँ हमारे गांव के पास ही एक जंगली एरिया है जिसका नाम चिंटू के वाड़ी है और वो चिंटू वाड़ी हमारी पुश्तैनी जगह है। लेकिन उसी चिंटू वाड़ी के अंदर एक बरगद का पेड़ है जो कि शापित है, क्योंकि बहुत साल पहले वहाँ पर एक लड़का मर गया था और अब गांव वालों को ऐसा मानना है कि वो Munjya बन गया है, इसलिए उसके डर से रात को वहाँ पर कोई भी नहीं जाता। लेकिन आज से काफी साल पहले उसके बड़े भाई ने यानी कि बिट्टू के फादर ने उस चिंटू केवाड़ी को बचाने की कोशिश करी थी, लेकिन अब क्योंकि उसके साबित होने के किस्से सबको पता है, इसलिए कोई भी चिंटू वाड़ी को खरीदने को तैयार नहीं था, क्योंकि सबके मन में उस पेड़ का और Munjya का डर था। और इसी वजह से उसके बड़े भाई ने यह डिसाइड करा था कि वो चिंटू केवाड़ी से उस पेड़ को ही काट देगा। लेकिन जैसे उसका बड़ा भाई उस पेड़ को काटने गया ताकि पेड़ के काटने के बाद ही वो ये साबित कर सके कि ना तो पेड़ साबित है और ना ही वहाँ पर कोई Munjya है, लेकिन जैसे उसका बड़ा भाई पेड़ को काटने गया वैसे ही अचानक से उसकी मौत हो गई और वो पास के समुद्र के अंदर डूब गया।
और फिर इसके आगे बिट्टू का चाचा बिट्टू से कहता है, बिट्टू तुम जानते हो कि तुम्हारे पापा ने ये सब किसके लिए किया था? तुम्हारे पिता ने ये सब किया था तुम्हारी माँ के लिए, क्योंकि तुम्हारे पिता को तुम्हारी माँ का ब्यूटी पार्लर बड़ा करना था और उसे एक बढ़िया सा ब्यूटी पार्लर खोल के देना था और इसी काम के लिए उन्होंने पैसे चाहिए थे, जिसके लिए वो चिंटू केवाड़ी बेचना चाहते थे। लेकिन उन सब में उनकी मौत हो गई और इसलिए उस दिन के बाद से मैं तुम्हारी माँ से बहुत नफरत करता हूँ, क्योंकि मेरा ये मानना है कि उन्हीं की वजह से मेरे बड़े भाई की मौत हुई है। और हाँ बिट्टू, क्योंकि तुम इस औरत के बेटे हो, इसलिए मुझे तुमसे भी नफरत है। अपने चाचा के मुँह से इन सारी बातों को सुनकर बिट्टू रोने लगता है और इसलिए रोते हुए वो सीधा घर के बाहर आता है और बाहर आकर सीधा स्कूटी उठाता है और वहाँ से डायरेक्टली चिंटू केवाड़ी चला जाता है और चिंटू केवाड़ी पहुंचकर वो उसी बरगद के पेड़ के आगे जाता है जहाँ पर उसके पिता की मौत हुई थी। इधर बाकी के घर वाले भी बिट्टू को ढूँढने लगते हैं और बिट्टू के चाचा जानकारी के लिए सारे गाँव वालों को फोन करते हैं, जिसके बाद उसके चाचा को ये मालूम चलता है कि गाँव के एक आदमी ने बिट्टू को चिंटू केवाड़ी में जाते हुए देखा था। बिट्टू का चाचा ये बात जानने के बाद ही परिवार वालों के बिट्टू के बारे में बताता है और वो सबसे कहता है कि बिट्टू चिंटू केवाड़ी के अंदर है। लेकिन ये सुनकर बिट्टू की दादी बिट्टू के चाचा से कहती है कि वो जल्दी से चिंटू केवाड़ी जाए और बिट्टू को बचा कर लाए। लेकिन बिट्टू का चाचा ऐसा करने से मना कर देता है और वो बिट्टू की दादी से यानी कि अपनी माँ से कहता है कि रात के टाइम पर चिंटू केवाड़ी में कोई नहीं जाता और इसलिए वो भी वहाँ पर नहीं जाएँगे। लेकिन ये सुनने के बाद ही बिट्टू की दादी ये फैसला करती है कि वो खुद ही चिंटू केवाड़ी में जाएगी और बिट्टू को बचा कर लाएगी, क्योंकि बिट्टू की दादी ये जानती थी कि चिंटू केवाड़ी में जाने से बिट्टू की जान को खतरा हो सकता है। हालाँकि चिंटू केवाड़ी जाने से पहले हम ये देखते हैं कि बिट्टू की दादी अपना एक बक्सा खोलती है और बक्से के अंदर से एक चाबुक निकालती है और फिर यहाँ पर हम ये नोटिस करते हैं कि ये बिल्कुल वही चाबुक होता है जिस चाबुक का इस्तेमाल करके Munjya की माँ उसे मारा करती थी। हालाँकि फिर इसके बाद ही हम ये भी जान पाते हैं कि असल में बिट्टू की जो दादी है वो Munjya की छोटी बहन है, यानी कि वही छोटी बहन जिसे Munjya ने मारने की कोशिश करी थी, लेकिन उस रात वो खुद ही मारा गया था। और इसके साथ ही यहीं पर हम ये भी जानते हैं कि बिट्टू के ख्यालों में उसे हर बार Munjya और वो बरगद का पेड़ भी इसलिए आता है क्योंकि बिट्टू Munjya के वंशज का है और बिट्टू के अंदर भी Munjya के परिवार का ही खून है और इसलिए Munjya अपने परिवार के लोगों को देख सकता है। यहाँ पर बिट्टू की दादी यानी कि Munjya की बहन ये जानती थी कि Munjya को अगर किसी से डर लगता है तो वो डर लगता है सिर्फ उसकी माँ के चाबुक से, और इसलिए इसी चाबुक से उसे कंट्रोल किया जा सकता है। और इसलिए यहाँ पर बिट्टू की दादी इस चाबुक को लेती है और चाबुक को लेकर सीधा चिंटूवाड़ी जाती है। चिंटूवाड़ी पहुंचते ही जैसे ही वो बरगद के पेड़ के सामने आती है वैसे ही बिट्टू की दादी देखती है कि उस बरगद के पेड़ के ऊपर Munjya बैठा है, जो कि बिट्टू की दादी को देखते ही पहचान जाता है कि वो उसकी छोटी बहन है और इसलिए Munjya उस पर हंसता है और वो उससे कहता है कि उसकी छोटी बहन तो बहुत बूढ़ी हो गई है। लेकिन यहीं पर बिट्टू की दादी Munjya से यानी कि अपने बड़े भाई से कहती है कि दादा प्लीज उसे उसके पोते को छोड़ दे। अब यहाँ पर आप सब जानते होंगे कि मराठी के अंदर बड़े भाई को दादा कहते हैं, इसलिए यहाँ पर बिट्टू की दादी Munjya को दादा कहती है। अगले पल बिट्टू की दादी देखती है कि Munjya ने अपने बरगद के पेड़ की शाखाओं से बिट्टू को बांध रखा है और इसलिए बिट्टू की दादी जैसे बिट्टू को देखती है वैसे ही वो वहां जाती है और वो बिट्टू को छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन Munjya ने टहनियों से बिट्टू को बांध रखा होता है और इसलिए बिट्टू की दादी उन पर चाबुक मारती है। और यहाँ पर हम ये देखते हैं कि चाबुक के मारने से ना सिर्फ Munjya डरता है बल्कि इस चाबुक की मार से Munjya को नुकसान भी होता है और इसलिए Munjya जल्दी से बिट्टू को छोड़ देता है। जिसके बाद बिट्टू की दादी बिट्टू को लेकर वहां से जाने लगती है। जिसके बाद बिट्टू की दादी बिट्टू को लेकर वहां से जाने लगती है। लेकिन जैसे ही वो लोग जा रहे होते हैं वैसे ही Munjya बिट्टू के पास आता है और वो उसकी पीठ पर अपना हाथ चिपका देता है। पर यह देखकर बिट्टू की दादी फिर से Munjya को मारती है, जिसके बाद चाबुक लगते ही Munjya उसे छोड़ देता है और वो फिर से पेड़ पर चला जाता है। इसके बाद ही बिट्टू की दादी जल्दी से उसे लेकर चिंटू केवाड़ी से बाहर आती है और वहां से काफी दूर आने के बाद ही बिट्टू उनसे पूछता है कि दादी आखिर ये सब क्या है, वो कौन था, आप उसे कैसे जानती थी और आखिर आपको ये कैसे पता था कि उसे इसी चाबुक से डर लगता है। इन सब बातों को सुनने के बाद ही बिट्टू की दादी उसे सब कुछ बताती है और वो उसके सामने सारी सच्चाई खोल कर रख देती है। जिसके बाद बिट्टू ये जान जाता है कि वो Munjya असल में उसकी दादी का बड़ा भाई है और उसने अब तक क्या क्या किया है। Munjya के बारे में ये सब कुछ जानने के बाद ही बिट्टू भी काफी डर जाता है। लेकिन बिट्टू की दादी उससे कहती है कि उसे अब डरने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि Munjya उस पेड़ से दूर कहीं नहीं जा सकता और इसलिए बिट्टू को भी इस बात का ध्यान रखना है कि वो फिर से कभी उस पेड़ के पास ना जाए। लेकिन इसके अगले पल हम ये देखते हैं कि Munjya यह बिट्टू के सामने खड़ा होता है और वो इस टाइम पर उसकी दादी के पीछे होता है। Munjya को देखकर बिट्टू हक्का बक्का हो जाता है क्योंकि कुछ टाइम पहले ही उसकी दादी ने उसे बोला था कि Munjya उस पेड़ से दूर कहीं नहीं जा सकता, लेकिन अब वो उनके पास आ चुका है और इसलिए वहां पर आते ही Munjya सीधे बिट्टू की दादी की गर्दन पकड़ लेता है और वो झटके से उनकी गर्दन तोड़ के उन्हें मार देता है। और फिर यहीं पर हम ये समझ पाते हैं कि असल में बिट्टू के जाने से पहले Munjya ने जब उसके पीठ पर हाथ चिपकाया था तब उसके जरिए उसने बिट्टू की पीठ पर अपना निशान छोड़ दिया था और इसलिए बिट्टू के माध्यम से उसने अपने आप को बरगद के पेड़ से आजाद कर लिया था। जिसके बाद गांव वाले उसे ढूंढते हुए आते हैं और वो बिट्टू को लेकर सीधा हॉस्पिटल जाते हैं। हॉस्पिटल आकर बिट्टू की आंखें खुलती हैं और तब बिट्टू ये पूछता है कि उसकी दादी कैसी है, जिस पर उसके घर वाले उसे ये बताते हैं कि वह चिंटू केवाड़ी से थोड़ी सी दूर उसकी दादी की लाश मिली है, जिसका मतलब उसकी दादी मर चुकी है। हालांकि पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन किया है और इसलिए पुलिस का ऐसा मानना है कि शायद ये उसकी दादी फिसलकर गिर गई होगी और इसलिए उनकी मौत हो गई। लेकिन असल में बिट्टू इस बात को जानता था कि उसकी दादी की मौत गिरने से नहीं हुई है बल्कि उसकी दादी को Munjya ने मारा है। हालांकि बिट्टू इतना ज्यादा डरा होता है कि इस बारे में किसी को भी नहीं बता पाता। लेकिन इसके बाद ही हम ये देखते हैं कि बिट्टू के जो चाचा होते हैं वो बिट्टू की माँ से झगड़ा करने लगते हैं और वो फिर से बिट्टू की माँ को ब्लेम करते हैं कि पहले उसकी वजह से उसका भाई मारा गया और अब उस औरत की वजह से उसकी माँ मर गई। लेकिन ये सब सुनकर बिट्टू की माँ को गुस्सा आता है और इसलिए वो बिट्टू को लेकर उस गांव से निकल जाती है और बस पकड़कर सीधा पुणे आने लगती है। लेकिन बस में हम ये देखते हैं कि बिट्टू की पीछे वाली सीट पर Munjya होता है और बिट्टू भी जैसे ही Munjya को देखता है वैसे ही वो बहुत डर जाता है। हालांकि यहाँ पर Munjya या बिट्टू को बताता है कि उसे सिर्फ और सिर्फ बिट्टू देख सकता है और कोई भी नहीं देख सकता, वो इसलिए क्योंकि बिट्टू की रगों में उसका खून दौड़ रहा है। हालांकि Munjya को देखकर बिट्टू काफी ज्यादा डर जाता है, लेकिन अचानक से Munjya गायब हो जाता है और फिर आगे हम ये देखते हैं कि बिट्टू अपने घर आ चुका है। लेकिन घर आने के बाद जैसे रात होती है और बिट्टू सोने जाता है वैसे ही Munjya उसके रूम में आ जाता है और वो बिट्टू से कहने लगता है कि मुन्नी को ढूंढो, मुन्नी को ढूंढो, लेकिन बिट्टू को उसकी बातें समझ नहीं आती और वो सिंपली उसे डराने लगता है। और अब क्योंकि बिट्टू Munjya की बातें नहीं मान रहा था, इसलिए Munjya उसे पीटने लगता है। वो कभी बिट्टू को बिस्तर से गिरा देता है, कभी उसे उठाकर दीवार पर फेंक देता है और कभी तो उसके ऊपर अलमारी गिरा देता है। लेकिन सबके बाद ही बिट्टू ये समझ जाता है कि Munjya उसे किसी मुन्नी को ढूँढने के लिए कह रहा है, लेकिन बिट्टू ऐसा करने से मना कर देता है और वो सिंपली Munjya से कहता है कि उसने उसकी दादी को मार दिया है और इसलिए वो उसकी कोई बात नहीं मानेगा। लेकिन बिट्टू जैसे ही ऐसा बोलता है, वैसे ही Munjya जल्दी से बिट्टू की माँ के पास जाता है और बिट्टू की माँ इस टाइम पर घर के बाहर खड़ी होकर बातें कर रही होती है। लेकिन तभी जहाँ पर बिट्टू की माँ खड़ी होती है, उसके पास ही एक स्ट्रीट लैंप होता है और Munjya उसी लैंप पर चढ़ जाता है और उसे तोड़कर बिट्टू की माँ के ऊपर गिरा देता है। लेकिन वो लैंप बगल में गिरता है और इसलिए बिट्टू की माँ को कुछ भी नहीं होता। लेकिन ये देखकर अब बिट्टू बहुत ज्यादा डर जाता है और इसलिए वो Munjya से कहता है कि वो जैसा बोलेगा वो वैसा ही करेगा। लेकिन Munjya उससे कहता है कि वो उसके पास रात को आया करेगा और इसलिए उसे मुन्नी को रात को ढूंढना पड़ेगा। खैर, इसके बाद हम ये देखते हैं कि बिट्टू को ना चाहते हुए भी रोज रात को अपनी नींद खराब करनी पड़ती है और घर के बाहर घूम घूम कर मुन्नी को ढूंढना पड़ता है और इस पूरे टाइम के दौरान मौजूद उसके कंधे पर बैठा रहता है और जहाँ पे बिट्टू थोड़ा सा रुकता है और आराम करता है, वहीं पर Munjya कभी उसे परेशान करने के लिए मारने लगता है और कभी कभी वो उसके सामने दूसरे को मारने लगता है। इसलिए बिट्टू को परेशान होकर Munjya की बातें माननी पड़ती है। बिट्टू इन सबसे परेशान हो जाता है और इसलिए कुछ दिन बाद ही वो अपने सरदार दोस्त को सब कुछ बता देता है, यानी कि स्पीलबर्ग को। और वैसे तो स्पीलबर्ग को Munjya दिखाई नहीं देता, लेकिन वो Munjya की बातें सुन पाता है, इसलिए उसे भी बिलीव हो जाता है कि बिट्टू को सच में Munjya परेशान कर रहा है। बिट्टू स्पीलबर्ग से कहता है कि उन्हें किसी मुन्नी को ढूंढना है, क्योंकि उस Munjya को मुन्नी को ढूंढकर उससे शादी करनी है और उसके बाद ही ये हमारा पीछा छोड़ेगा। अब इसके बाद ही वो दोनों दिमाग लगाते हैं और स्पीलबर्ग बिट्टू से कहता है कि Munjya उसके गांव का था, इसलिए हो सकता है कि मुन्नी भी उसके गांव की ही हो। और फिर यह बात सुनते ही बिट्टू सीधा रुकू को फोन करता है, यानी कि अपनी कजिन सिस्टर को, और उससे ये जानने की कोशिश करता है कि आज से सालों पहले मुन्नी नाम की गांव में कौन सी लड़की थी। रुकू उसे पता करके बताती है कि असल में उनके घर के बगल में एक घर है, जिस घर में सालों पहले एक मुन्नी नाम की लड़की रहती थी, लेकिन शादी होने के बाद ही मुन्नी यहाँ से चली गई थी। लेकिन रुकू बिट्टू को उसकी फोटो भेजती है, लेकिन बिट्टू और स्पीलबर्ग जैसी मुन्नी की बचपन की फोटो देखते हैं, वैसे ही वो दोनों ये नोटिस करते हैं कि मुन्नी अपने बचपन की फोटो में बिल्कुल वैसी ही लग रही थी जैसे बिट्टू की दोस्त बेला अपने बचपन में लगती थी। और इसलिए यहीं से बिट्टू और स्पीलबर्ग ये शक होता है कि शायद से हो सकता है कि मुन्नी और बेला का कोई ना कोई कनेक्शन हो। और फिर इसके लिए जैसे वो लोग तहकीकात करते हैं, वैसे ही उन्हें मालूम चलता है कि असल में मुन्नी और कोई नहीं बल्कि बेला की दादी है। और सालों पहले जब गांव में मुन्नी की शादी हुई थी, तब शादी के बाद ही वो पुणे आकर यहाँ पर बस गई थी, जिसका मतलब बेला और उसकी दादी मुन्नी बिट्टू के बगल में ही रहती हैं। ये जानने के बाद ही बिट्टू Munjya को बताता है कि उसकी मुन्नी उसके बगल में रहती है और फिर ये बोलकर वो Munjya को उसके पास ले जाता है। लेकिन जैसे Munjya देखता है कि उसकी मुन्नी अब बूढ़ी हो चुकी है, वैसे ही वो उससे शादी करने से मना कर देता है।
लेकिन तभी वो बेला को देख लेता है और क्योंकि बेला भी काफी हद तक उसके दादी जैसी दिखती थी, इसलिए Munjya को यहाँ पर बेला से प्यार हो जाता है। और अब वो बिट्टू से कहता है कि वो बेला से शादी करेगा, लेकिन ये सुनकर बिट्टू मना कर देता है और वो Munjya से कहता है कि वो ऐसा कभी नहीं होने देगा और बेशक से Munjya उसकी जान ले ले, लेकिन वो इस काम में उसकी कोई हेल्प नहीं करेगा। पर यह सुनते ही Munjya बिट्टू से कहता है कि अगर उसने उसकी मदद नहीं करी तो वह बिट्टू के सामने उसके चाहने वालों को मार देगा, वो बिट्टू की माँ को मार देगा, उसके सरदार दोस्त को मार देगा, बेला को मार देगा और बाकियों को भी मार देगा। और इसलिए Munjya की बातें सुनकर बिट्टू डर जाता है और वो उस टाइम पर Munjya की बात मानने के लिए राजी हो जाता है। लेकिन अगले दिन जब सुबह होती है तब दिन का टाइम आते ही Munjya गायब हो जाता है। और वैसे यहाँ पर हमें ये चीज पता लगती है कि Munjya सिर्फ रात को ही आता है और रात को ही रहता है, बाकी दिन होते ही वो गायब हो जाता है और इसलिए दिन के समय में वो कभी बिट्टू के पास नहीं आ सकता। यहाँ पर बिट्टू अब काफी ज्यादा परेशान हो जाता है और इसलिए वो अपने सरदार दोस्त स्पीलबर्ग से हेल्प मांगता है। इसके बाद ही स्पीलबर्ग बिट्टू को लेकर सीधा भूत भगाने वाले एक आदमी के पास जाता है और भूत भगाने वाले ये आदमी और कोई नहीं बल्कि साउथ के फेमस एक्टर सत्यराज होते हैं, जिनका इस मूवी के अंदर नाम होता है एल्विस भास्कर। एल्विस से मिलने के बाद ही वो उन्हें सब कुछ बताते हैं और फिर इसके बाद ही बिट्टू एल्विस को अपनी पीठ पर एक निशान दिखाता है और बिट्टू की पीठ पर एक हाथ का निशान होता है और यहाँ हाथ का निशान Munjya का होता है। यहाँ पर एल्विस जैसे इस हाथ के निशान को देखता है वैसे ही वो ये समझ जाता है कि ये निशान Munjya का है और इसलिए वो बिट्टू से कहता है कि तुम्हें जो परेशान कर रहा है वो Munjya है। उनके मुंह से इस बात को सुनते ही बिट्टू हैरान रह जाता है, क्योंकि बिट्टू अपने मन में ये सोचता है कि उसने अभी तक उन्हें खुद से Munjya के बारे में बताया नहीं था, लेकिन एल्विस ने Munjya के हाथ का निशान देखते ही Munjya के बारे में पता लगा लिया। इसके बाद ही एल्विस अपने रूम से एक बड़ा सा स्क्रॉल लेकर आता है और उसके अंदर काफी सारे पुराने पेपर्स होते हैं जिनके अंदर पुरानी खताएं लिखी होती हैं और उन पर कई सारी चित्रकला बनी होती हैं। वो सब दिखाकर एल्विस उन्हें बताता है कि पुरान खताओं के हिसाब से Munjya एक पावरफुल भूत होता है। असल में जब किसी ब्राह्मण बच्चे का मुंडन होता है और वो अपने मुंडन होने के दस दिन के अंदर ही मर जाता है, तब वो एक ऐसा ताकतवर ब्राह्मण राक्षस बनता है जो कि Munjya कहलाता है। और वैसे तो मंत्रों के इस्तेमाल से Munjya को कैद किया जा सकता है, लेकिन अगर उस Munjya को कोई ऐसा इंसान मिल जाए जो कि उसी के परिवार या वंशज का हो, तो Munjya उसके जरिए खुद को कैद से निकाल सकता है। और सिर्फ यही नहीं, उसके मन में जो इच्छा बाकी रह गई है वो अपनी उस वाली इच्छा को पूरा करने के लिए उस आदमी का इस्तेमाल कर सकता है। और इस टाइम पर Munjya तुम्हारे साथ ऐसा ही कर रहा है। लेकिन यह सब सुनने के बाद ही बिट्टू एल्विस से पूछता है कि अब आखिरकार Munjya क्या करना चाहता है और एक्चुअली में हम लोग उसे रोक कैसे सकते हैं। इस पर एल्विस उसे बताता है कि यह Munjya बहुत ज्यादा शक्तिशाली होते हैं और इसलिए जब तक ये अपने ब्राह्मण राक्षस के रूप में हैं तब तक इन्हें मारा नहीं जा सकता। लेकिन हाँ, तुम जिस Munjya की बात कर रहे हो उसे शादी करनी है और शादी करने के लिए उसे एक विधि को अपनाना पड़ेगा। इस विधि को करने के लिए वो तुमसे कहेगा कि वो जिस लड़की से शादी करना चाहता है तुम लोग उसे लेकर सीधा उसी पेड़ के पास पहुंच जाओ जिस पेड़ में उसे कैद किया गया था। और वहां पर आने के बाद ही वो तुमसे ये भी कहेगा कि तुम उसके लिए किसी बकरी को पकड़ कर लाओ और जब तुम बकरी को भी ले आओगे तब वो तुम्हें बकरी के सर पर एक निशान बनाने के लिए कहेगा जो निशान कुछ ऐसा दिखता है। और हाँ, तुम उसके वंशज के हो इसलिए वो तुमसे कहेगा कि तुम इस निशान को अपने खून से बनाओ, क्योंकि खून से बनाने के बाद ही वो निशान काम करेगा। और तुम जैसे ही अपने खून से उस बकरी के सर पे निशान बनाओगे, वैसे ही मुझे अपने आप को उस बकरी में डाल लेगा और फिर उसके बाद वो उस लड़की से शादी कर लेगा। और एक बार जैसे उसने शादी कर ली, वैसे वो लड़की भी मारी जाएगी। जिसके बाद Munjya उस लड़की की आत्मा को लेकर चला जाएगा और वो हमेशा हमेशा के लिए उस लड़की की आत्मा को अपने साथ रखेगा। और यही इस Munjya का मकसद है। हालाँकि इसके आगे एल्विस उन्हें बताता है कि इस दौरान वो लोग Munjya को मार सकते हैं, लेकिन हाँ, Munjya को तभी मारा जा सकता है जब Munjya अपने आप को बकरी के शरीर में डाल लेगा। लेकिन उनके पास काफी कम टाइम होगा, क्योंकि जैसे ही Munjya बकरी के शरीर में आएगा वैसे ही वो लड़की से शादी करने लगेगा और अगर उसने शादी कर ली तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। इसलिए जैसे Munjya अपने आप को बकरी में डाले, उन लोगों को वैसे ही उस बकरी को मार देना होगा, क्योंकि जैसे ही वो बकरी मारी जाएगी और उसके साथ ही Munjya भी खत्म हो जाएगा। हालाँकि एल्विस उन सबको प्लान समझाने के बाद ही उनसे ये भी कहता है कि इस प्लान को अंजाम देने में वो भी उनका साथ देगा। अब इसके बाद ही बिट्टू ये समझ जाता है कि अब उसे क्या करना है और इसलिए जैसे ही इसी रात को Munjya उसके पास आता है, वैसे ही वो Munjya से कहता है कि वो Munjya की शादी वेला से करवाने के लिए राजी है और वो शादी करवाने के लिए वेला को गांव लेकर जाएगा। इसके बाद ही बिट्टू बेला से मिलता है और वो बेला के सामने बहाना करके उसे अपने गांव लाने के लिए राजी कर लेता है। जिसके बाद बिट्टू, बेला और उसके दोस्त स्पीलबर्ग तीनों उनके साथ गांव आते हैं। बेला को गांव लाने के बाद बिट्टू उसे नारियल पानी पिलाता है, लेकिन वो उस नारियल पानी में शराब मिला देता है, जिस वजह से जैसे ही बेला उसे पीती है वैसे ही बेला नशे में आ जाती है और इसलिए बिट्टू जल्दी से बेला को ले जाता है और अपने दोस्त स्पीलबर्ग के साथ मिलकर सीधा चिंटू के वाड़ी में आता है। हालांकि इन सब के दौरान ही हम ये देखते हैं कि गांव में बिट्टू की जो कजिन सिस्टर होती है यानी कि रेकू, वो भी Munjya को देख लेती है। अब क्योंकि वो भी सेम खानदान से है इसलिए वो भी Munjya को देख पाती है, इसलिए बिट्टू रेकू को सब कुछ समझाता है और उसे भी अपने प्लान में शामिल कर लेता है। जिसके बाद ही वो सब लोग मिलकर एक बकरी उठाते हैं और सारी चीज को लेकर सीधा बरगद के पेड़ के नीचे पहुंचते हैं। और यहाँ पर आने के बाद ही जैसा एल्विस ने बोला था, Munjya बिल्कुल वैसा ही बोलता है और वो बिट्टू से कहता है कि वो बकरी के सर पे अपने खून से इस तरह के निशान को बना दे। और फिर बिट्टू जैसे अपने खून से उसके सर पे ऐसा निशान बनाता है, वैसे ही Munjya बकरी की बॉडी में अपना शरीर डाल लेता है। लेकिन जैसे ही वो बकरी की बॉडी में आता है और शादी करने आता है, वैसे ही बिट्टू उस बकरी को पकड़ लेता है और वो उसे काटने लगता है, लेकिन वो उस पर हमला करता है कि उससे पहले ही हम ये देखते हैं कि बेला जो कि नशे की हालत में थी, वो बिट्टू को ऐसा करने से रोकती है और वो नशे की हालत में उससे कहती है कि यह बकरी मेरी पति है, मेरी शादी हो रही है इससे, तुम इसे मार क्यों रहे हो, इसे मत मारो। और बेला ये सब इसलिए बोल रही होती है क्योंकि वो नशे में होती है, लेकिन उसके ऐसा करने की वजह से बिट्टू Munjya को मार नहीं पाता। हालांकि इस टाइम पर ही हम ये देखते हैं कि उस बकरी के सर पे जो निशान बना होता है वो निशान बेला के शरीर में चिपक जाता है, जिस वजह से बेला के शरीर पर भी वैसा ही निशान बन जाता है। हालांकि तभी बिट्टू को एल्विस की खाई हुई बातें याद आती हैं और एल्विस ने उससे कहा था कि जब वो बकरी के सर पर अपने खून से निशान बनाएगा, तब उसे इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि वो निशान बकरी के सर के अलावा और कहीं पर भी ना बने, खास करके किसी इंसान पर तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो मंजुआ सीधा उसकी बॉडी में घुस जाएगा। और यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में हम ऐसा ही देखते हैं, क्योंकि जैसे ही बकरी का सर बेला की बॉडी पर लगता है, वो बेला के शरीर पर वो निशान चिपक जाता है। वैसे ही Munjya सीधा बेला के अंदर घुस जाता है और फिर जैसे ही वो बेला के अंदर आता है, वैसे ही वो देखने में बहुत डरावनी हो जाती है और वह बिट्टू से कहती है कि उसने उसे मारने की कोशिश की है, जिसका मतलब उन सबने Munjya को धोखा दिया है और इसलिए Munjya उन सबको मार देगा। और फिर यह बोलकर Munjya जो कि बेला की बॉडी में होता है, वो सब पर अटैक करता है। अब Munjya से बचने के लिए बिट्टू, रूकू और स्पीलबर्ग तीनों वहां से भागने लगते हैं और वो चिंटू केवाड़ी से सीधा भागकर रैकू के घर पहुंच जाते हैं, लेकिन मंजुआ पीछा करते हुए वहां भी पहुंच जाता है। अब हालांकि मैं आपको बता दूं कि वैसे तो इसी टाइम पर बिट्टू एल्विस को भी अपने पास बुला लेता है। हालांकि इस टाइम पर ही हम ये देखते हैं कि इन सारी भाग दौड़ी के दौरान ही वो निशान बिट्टू के चाचा के सर पर भी बन जाता है, जिस वजह से Munjya बेला की बॉडी से निकलकर सीधा बिट्टू के चाचा की बॉडी में घुस जाता है और अब उसके बाद ही वह सब पर हमला करने लगता है। सबको ठिकाने के बाद ही Munjya जो कि बिट्टू के चाचा की बॉडी में था, वो सीधा बेला को पकड़ लेता है और उसे ले जाकर सीधा चिंटू केवाड़ी में जाता है। लेकिन यहाँ देखकर बिट्टू उसका पीछा करता है और वो उनके पीछे पीछे जाता है। हालांकि रास्ते में वो उसी जगह पर पहुंच जाता है जिस जगह पर Munjya ने उसकी दादी को मारा था, लेकिन वहां पर आते ही बिट्टू ये देखता है कि उसकी दादी के हाथों में जो चाबुक होता है वो बिल्कुल उसी जगह पर होता है जिस जगह पर उसकी दादी की मौत हुई थी। और जाहिर है ये चाबुक जैसी जड़ी वही जड़ी होती है जिससे कि Munjya को नुकसान पहुंचाया जा सकता है और इसलिए बिट्टू उसे उठा लेता है और उसे ले जाकर सीधा चिंटू केवाड़ी में पहुंचता है। चिंटू केवाड़ी में पेड़ के पास आते ही वो देखता है कि वहां पर बेला से शादी करके उसकी आत्मा को अपने साथ ले जाने की तैयारी कर रहा है, लेकिन तभी ये सब देखकर वो बेला को बचाने की कोशिश करता है और उस चाबुक जैसी जड़ी से Munjya पर अटैक करता है। हालांकि इस दौरान बिट्टू उस पर काफी हमले करता है, लेकिन तब भी Munjya काफी ज्यादा पावरफुल होता है और इसलिए वो बिट्टू को उठा उठाकर फेंकता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि बिट्टू फाइट करते हुए किसी तरह से अपने चाचा की पीठ पर निशान बना देता है, वही निशान बना देता है जिस निशान से Munjya शरीर बदलता है। और फिर चाचा की पीठ पर निशान बनने के बाद ही बिट्टू जल्दी से वो निशान पेड़ पर भी बना देता है और फिर जैसे ही वो पेड़ पर निशान बनता है वैसे ही हम देखते हैं कि Munjya बिट्टू के चाचा की बॉडी से निकल जाता है और वो सीधा पेड़ की बॉडी में घुस जाता है। मतलब कि अब Munjya पेड़ के अंदर आ चुका है और अब बिट्टू को और बेला को ऐसा लगता है कि उन लोगों ने Munjya को पेड़ के अंदर कैद कर दिया है। लेकिन अब क्योंकि Munjya बहुत ज्यादा पावरफुल था, इसलिए Munjya पेड़ के अंदर आने के बाद भी पूरे पेड़ को कंट्रोल करता है। अब वो पेड़ की टहनियों से उन सबको पकड़ने लगता है, लेकिन तभी बेला ये देखती है कि उस बरगद के पेड़ के पास ही एक लालटेन रखा है जिसके अंदर काफी सारा मिट्टी का तेल है।
और इसलिए बेला किसी तरह से उसे उठाती है और उसे लेकर सीधा पेड़ के ऊपर मारती है, जिससे कि पेड़ के ऊपर मिट्टी का तेल लग जाता है। और फिर तभी बिट्टू ये देखता है कि उसके पास भी एक लकड़ी है जो कि जल रही है और असल में ये वही लकड़ी होती है जिस लकड़ी को उन्होंने पहले रखा होता है, यानी कि उस टाइम पर जिस टाइम पर वो लोग Munjya और बेला की शादी करवा रहे थे। और इसलिए बिट्टू उस जलती लकड़ी को उठा लेता है और उससे सीधा पेड़ में आग लगा देता है। पेड़ में जैसी आग लगती है वैसी हम ये देखते हैं कि पूरा पेड़ जलने लगता है और पेड़ के साथ साथ Munjya भी जलने लगता है और इसलिए बिट्टू Munjya की पकड़ से खुद को छुड़वा लेता है और वो बेला के साथ सीधा पेड़ से काफी दूर आ जाता है, जिसके बाद वो बेला दोनों चिंटू केवाड़ी से निकल जाते हैं और इधर यह पेड़ काफी ज्यादा जल जाता है और हमें ये दिखाया जाता है कि अब Munjya खत्म हो चुका है। इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाता है और बिट्टू भी बेला को लेकर पुणे आ जाता है। पुणे आने के बाद ही बेला उसे बताती है कि अब वो अपने काम के सिलसिले में ब्राजील जा रही है और इसलिए अब वो कई साल बाद वापस आएगी। लेकिन बेला के जाने से पहले बिट्टू उसे आई लव यू बोल देता है और वो बेला से कहता है कि वो उसे सालों से प्यार करता है। लेकिन यहाँ पर बेला बिट्टू से कहती है कि वो बिट्टू से प्यार नहीं करती और वो बिट्टू को अपना दोस्त समझती है। पर यह सुनकर बिट्टू उससे कहता है कि अगर वो अपना दोस्त मानती है तो वो उसका दोस्त बनकर ही रहेगा, क्योंकि वो Munjya नहीं है जो उसे जबरदस्ती शादी करेगा। और फिर उसके ये बोलने के बाद ये सीन चेंज होता है, जिसके बाद हम फिर से उसी Munjya के पेड़ को देखते हैं। यहाँ हम देखते हैं कि Munjya के पेड़ की कटाई चल रही है और कुछ लोग मिलकर इस पेड़ को काट रहे हैं। लेकिन अगले पल हम ये जानते हैं कि Munjya यहाँ पर मरा नहीं है और वो अभी भी जिंदा है और हमें यहाँ पर Munjya की झलक भी दिखाई देती है। लेकिन दोस्तों हमें मूवी का एंड होते ही एक क्रेडिट सीन दिखाया जाता है जो कि पोस्ट क्रेडिट सीन होता है और ये वही क्रेडिट सीन होता है जो भेड़िया मूवी से कनेक्ट होगा, क्योंकि पोस्ट क्रेडिट सीन के अंदर हम वरुण धवन को देखते हैं जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही भेड़िया से इंसान बना होता है और इसलिए यहाँ पर वरुण धवन के पास उसका दोस्त जाना आता है और वो उसे कपड़े देता दिखाई देता है और इसी के बाद ही ये मूवी यहीं पर समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये मूवी काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी। और हाँ दोस्तों, आप लोगों को इस मूवी के अंदर इंटरेस्टिंग पार्ट कौन सा लगा तो ज़रूर कमेंट करके बताना। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक और बेहतरीन मूवी के साथ, तब तक के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।